फाइनल राजनीति विज्ञान, छठा प्रश्न पत्र, भारतीय शासन एवं राजनीति। आज का हमारा टॉपिक है कुछ राज्यों के संबंध में विशेष उपबंध। मित्रों, भारतीय संविधान का भाग 21 जो है, अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से लेकर तीन सौ अठहत्तर और अनुच्छेद तीन सौ बानवे जो है, वो अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों की व्यवस्था करता है। एक बार पूरे हम समझ लें, भारतीय संविधान का भाग 21 जो कि अनुच्छेद तीन सौ उनहत्तर से तीन सौ अठहत्तर और अनुच्छेद तीन सौ बानवे अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंधों की व्यवस्था करता है। तो संविधान के इस भाग द्वारा भारतीय संघ के कुछ राज्यों के लिए विशेष प्रावधान की गई हैं, विशेष व्यवस्थाएँ की गई हैं। तो इनमें से हम जो विशेष प्रावधान वाले राज्यों को यहाँ पर पढ़ेंगे, जिसमें पहले जम्मू कश्मीर भी सम्मिलित था, अब वो नहीं है। तो महाराष्ट्र, गुजरात, नागालैंड, असम, मणिपुर, आंध्र प्रदेश, सिक्किम, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश और गोवा की हम बात करते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं महाराष्ट्र और गुजरात राज्य के संबंध में विशेष उपबंध जो है, अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर। महाराष्ट्र और गुजरात राज्य में आर्थिक दृष्टि से कुछ क्षेत्र अधिक विकसित है और कुछ क्षेत्र जो है वो बहुत कम विकसित है। उदाहरण के लिए महाराष्ट्र राज्य का मुंबई क्षेत्र बहुत अधिक विकसित है, लेकिन जो विदर्भ और मराठवाड़ा है वो कम विकसित है। इसी प्रकार गुजरात में अहमदाबाद बहुत विकसित है, लेकिन कच्छ या सौराष्ट्र के जो क्षेत्र है वो कम विकसित है। तो इन राज्यों के विविध क्षेत्रों के संतुलित विकास हेतु व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर में कहा गया है कि संविधान में अन्य किसी बात के होते हुए भी राष्ट्रपति गुजरात या महाराष्ट्र राज्य के राज्यपाल के निम्न बातों और क्षेत्रों के संबंध में विशेष उत्तरदायित्व के लिए उपबंध कर सकेगा। पहला इसमें आता है महाराष्ट्र के विदर्भ, मराठवाड़ा और शेष महाराष्ट्र तथा गुजरात में सौराष्ट्र, कच्छ और शेष गुजरात के लिए अलग विकास बोर्डों की स्थापना करना। इस व्यवस्था सहित कि इन बोर्डों में से प्रत्येक के कार्यकरण पर एक प्रतिवेदन राज्य विधानसभा के समक्ष प्रतिवर्ष रखा जाएगा ताकि इन क्षेत्रों का विकास हो। दूसरा बिंदु है, समस्त राज्य की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए उन क्षेत्रों में विकास खर्च के न्यायसंगत आवंटन हेतु, ताकि उन क्षेत्रों का विकास हो, उनके लिए बजट रखा जाए। तीसरा है, समस्त राज्य की आवश्यकताओं का ध्यान रखते हुए उक्त सभी क्षेत्रों के संबंध में तकनीकी शिक्षा और व्यावसायिक प्रशिक्षण के लिए पर्याप्त सुविधाओं की ओर राज्य सरकार के नियंत्रण के अधीन सेवाओं में नियोजन के लिए पर्याप्त अवसरों और व्यवस्था करने वाली न्यायसंगत व्यवस्था हेतु।
तो ये तीन बातें हैं जिनके लिए विशेष उपबंध की व्यवस्था की गई है कि इस तरह से संविधान में व्यवस्था की गई कि महाराष्ट्र और गुजरात राज्य में विविध क्षेत्रों के संतुलित विकास हेतु विकास बोर्डों की स्थापना की जा सकती है। दूसरा हम यहाँ चर्चा करेंगे अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर क, वो तीन सौ इकहत्तर था, ये तीन सौ इकहत्तर क। यह नागालैंड राज्य के संबंध में विशेष उपबंध की बात करता है। नागालैंड में नागा लोगों की विशेष धार्मिक और सामाजिक प्रथाओं, राज्य के अंतर्गत तुएनसांग ज़िले में विद्यमान विशेष परिस्थितियों और आंतरिक अशांति को दृष्टि में रखते हुए विशेष उपबंध किए गए हैं। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर क के अनुसार इस संविधान में अन्य किसी बात के होते हुए भी पहला बिंदु है नागाओं की धार्मिक या सामाजिक प्रथाओं, दूसरा नागा प्रथागत रूढ़ी और प्रक्रिया, और तीसरा दीवानी और फौजदारी न्याय प्रशासन, जहाँ निर्णय नागा पंचायत प्रथागत विधि के अनुसार होते हैं। चौथा, भूमि और उसके संपत्ति स्रोतों का स्वामित्व व हस्तांतरण के संबंध में संसद का कोई अधिनियम नागालैंड राज्य के लिए तब तक लागू नहीं होगा जब तक कि नागालैंड की विधानसभा प्रस्ताव द्वारा ऐसा निर्णय नहीं करती है। अगला राज्य हम पढ़ते हैं असम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध, अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ख। असम में जनजातीय क्षेत्रों के लिए एक समिति के गठन की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ख के अनुसार इस संविधान में अन्य किसी बात के होते हुए भी राष्ट्रपति असम राज्य की विधानसभा की एक समिति का गठन कर सकेगा, जो उस राज्य के जनजातीय क्षेत्रों से निर्वाचित विधानसभा सदस्यों और अन्य कुछ सदस्यों से मिलकर बनेगी। यानी ये जो समिति बनेगी विधानसभा सदस्यों की, वो वो सदस्य होंगे जो जनजातीय क्षेत्रों से चुन करके आए होंगे। राष्ट्रपति इस समिति के गठन और उसके उचित कार्यकरण के लिए असम विधानसभा की प्रक्रिया के नियमों में आवश्यक परिवर्तन की व्यवस्था भी कर सकेगा। तो मैं आपको बता दूँ, संविधान के इस अनुच्छेद के अंतर्गत ही 2003 में बोडोलैंड टेरिटोरियल एरिया डिस्ट्रिक्ट की एक समिति स्वशासी परिषद के रूप में स्थापित असम सरकार के द्वारा कर दी गई थी। अगला राज्य है मणिपुर राज्य के संबंध में विशेष उपबंध अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ग। मणिपुर राज्य में पहाड़ी क्षेत्रों के विशेष, पहाड़ी क्षेत्रों के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। राष्ट्रपति मणिपुर राज्य के संबंध में अपने आदेश द्वारा उस राज्य की विधानसभा की एक समिति का गठन कर सकते हैं। ये समिति मणिपुर राज्य के पहाड़ी क्षेत्रों से निर्वाचित विधानसभा सदस्यों से मिलकर बनेगी। राष्ट्रपति इस समिति के कार्यकरण के प्रसंग में राज्य सरकार के कामकाज के नियमों में और राज्य विधानसभा के प्रक्रिया संबंधी नियमों में आवश्यक परिवर्तन कर सकेंगे। इस समिति का जो उचित कार्यकरण है वो सुनिश्चित करने के उद्देश्य से राष्ट्रपति राज्यपाल को कोई विशेष उत्तरदायित्व भी सौंप सकते हैं। राज्यपाल प्रतिवर्ष या जब कभी राष्ट्रपति ऐसी अपेक्षा करे, मणिपुर राज्य के पहाड़ी क्षेत्रों के प्रशासन के संबंध में राष्ट्रपति को प्रतिवेदन देगा, रिपोर्ट देगा और संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार इन पहाड़ी क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में राज्य को निर्देश देने तक होगा। तो ये था मणिपुर राज्य से संबंधित विशेष उपबंध अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ग। अब हम पढ़ते हैं अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर घ। ये है आंध्र प्रदेश राज्य के संबंध में विशेष उपबंध तीन सौ इकहत्तर घ। उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर में भारतीय संघ के एक राज्य आंध्र प्रदेश के दो भागों, आंध्र और तेलंगाना, जो अब अलग अलग हो चुके हैं, के बीच विवाद की जो स्थिति उत्पन्न हो गई थी उसे दूर करके आंध्र प्रदेश की एकता और आंध्र प्रदेश के सभी क्षेत्रों की संतुष्टि को बनाए रखने के लिए बत्तीसवें संवैधानिक संशोधन के आधार पर संविधान में तीन सौ इकहत्तर घ का समावेश किया था। इस उपबंध के अनुच्छेद के आधार पर तीन सौ इकहत्तर घ के आधार पर आंध्र प्रदेश में विभिन्न क्षेत्रों के लोगों के लिए सार्वजनिक सेवाओं और शिक्षा के संबंध में विशेष व्यवस्था की गई थी। अब हम बात करते हैं सिक्किम राज्य की। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर चय सिक्किम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध है। इस संविधान में किसी बात के होते हुए भी सिक्किम राज्य की विधानसभा कम से कम तीस सदस्यों से मिलकर बनेगी। सिक्किम की राज्यपाल का शांति के लिए और सिक्किम की जनता के विभिन्न वर्गों की सामाजिक और आर्थिक उन्नति सुनिश्चित करने के लिए न्याय संगत व्यवस्था करने के लिए विशेष उत्तरदायित्व होगा और इस खंड के अधीन अपने विशेष उत्तरदायित्व का निर्वहन करने में सिक्किम का राज्यपाल ऐसे निर्देशों के अधीन रहते हुए जो राष्ट्रपति समय समय पर देना ठीक समझे, अपने विवेक से कार्य करेगा। तो ये था अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर चय। अब हम बात करते हैं तीन सौ इकहत्तर छः की, जो मिजोरम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध की बात करता है। मिजोरम में मिजो लोगों की विशेष धार्मिक और सामाजिक प्रथाओं को दृष्टि में रखते हुए मिजोरम राज्य के संबंध में विशेष उपबंध किए गए हैं, जिसमें अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर छः के अनुसार इस संविधान में अन्य किसी बात के होते हुए भी मिजो लोगों की धार्मिक या सामाजिक प्रथाओं, मिजो प्रथागत रूढ़ी और प्रक्रिया, दीवानी और फौजदारी न्याय प्रशासन, जहाँ निर्णय मिजो प्रथागत विधि के अनुसार होंगे, होते हैं। भूमि का स्वामित्व व हस्तांतरण के संबंध में संसद का कोई अधिनियम मिजोरम राज्य के लिए तब तक लागू नहीं होगा जब तक कि मिजोरम की विधानसभा प्रस्ताव द्वारा ऐसा निर्णय नहीं करती है। तो अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर छः मिजोरम राज्य के संबंध में। अरुणाचल प्रदेश के संबंध में अनुच्छेद है तीन सौ इकहत्तर जय। अरुणाचल प्रदेश राज्य में शांति और व्यवस्था के प्रसंग में विशेष स्थिति के कारण ये विशेष उपबंध किया गया है।
जिसमें कहा गया है, इस संविधान में किसी बात के होते हुए भी अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल का अरुणाचल प्रदेश राज्य में विधि और व्यवस्था के संबंध में विशेष उत्तरदायित्व रहेगा और राज्यपाल इस संबंध में अपने कृत्यों का निर्वहन करने के बारे में की जाने वाली कार्रवाई के संबंध में अपने व्यक्तिगत निर्णय का प्रयोग मंत्रिपरिषद से परामर्श करने के पश्चात करेगा। और यदि ये प्रश्न उठता है कि कोई मामला राज्यपाल के व्यक्तिगत निर्णय के अंतर्गत आता है अथवा नहीं तो इस संबंध में राज्यपाल द्वारा अपने विवेक के आधार पर किया गया निर्णय ही अंतिम होगा। परंतु यदि राज्यपाल से प्रतिवेदन मिलने पर अन्यथा राष्ट्रपति को ये समाधान हो जाता है कि अब ये आवश्यक नहीं है कि अरुणाचल प्रदेश राज्य में विधि और व्यवस्था के संबंध में राज्यपाल का विशेष उत्तरदायित्व रहे तो वह राज्यपाल के इस विशेष दायित्व को आदेश में बताई गई विधि से समाप्त कर सकेगा। और अरुणाचल प्रदेश राज्य की विधानसभा भी कम से कम तीस सदस्यों से मिलकर बनेगी। तो अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर जय। अब हम बात करते हैं अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर झ, जो गोवा राज्य के संबंध में है। इसमें लिखा गया है कि गोवा राज्य की विधानसभा तीस सदस्यों से मिलकर बनेगी। अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर झ। अब हम बात करते हैं उत्तरांचल को मिले विशेष राज्य के दर्जे की। मई 2001 में नवगठित राज्य उत्तरांचल को विशेष राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है। पर्वतीय और कठिन क्षेत्र होने तथा आर्थिक और संरचनात्मक पिछड़ापन तथा राज्य की वित्तीय अक्षमताओं की प्रकृति के आधार पर उत्तरांचल को विशेष राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है। विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त हो जाने से उत्तरांचल या उत्तराखंड जो है, वो उदार शर्तों पर तथा अधिक केंद्रीय सहायता पाने का हकदार हो जाएगा। विशेष दर्जा प्राप्त राज्य केंद्र से नब्बे प्रतिशत अनुदान और दस प्रतिशत ऋण प्राप्त करते हैं, जबकि अन्य राज्य तीस प्रतिशत अनुदान और सत्तर प्रतिशत ऋण प्राप्त करते हैं। ये आप पुनः समझ लें, विशेष दर्जा प्राप्त जो राज्य होते हैं उन्हें क्या है, नब्बे प्रतिशत अनुदान मिलता है, टेन परसेंट ऋण मिलता है, जबकि बाकी राज्यों को क्या है, तीस प्रतिशत ही अनुदान मिलता है और सत्तर प्रतिशत ऋण उनको मिलता है। हम सभी इस बात को समझते हैं कि वो जो उत्तराखंड है, पहले उसका नाम उत्तरांचल ही था जब वो राज्य गठित हुआ था, बाद में उसका नाम परिवर्तित करके उसे उत्तराखंड बनाया गया था। अब हम बात करते हैं कर्नाटक राज्य के संबंध में विशेष उपबंध अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ये। कर्नाटक राज्य के संबंध में अट्ठानवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम 2012 द्वारा संविधान संशोधन के द्वारा ये विशेष व्यवस्था की गई है, जिसमें हैदराबाद कर्नाटक क्षेत्र के लिए इस उपबंध के साथ के बोर्ड के कार्यकरण की रिपोर्ट प्रत्येक वर्ष राज्य विधानसभा में रखी जाएगी। एक पृथक विकास बोर्ड की स्थापना, समस्त राज्य की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए उक्त क्षेत्र के विकास खर्च के लिए निधियों के साम्यपूर्ण आवंटन के लिए, एक समान आवंटन के लिए और समस्त राज्य की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए उस क्षेत्र के लोगों के लिए लोक नियोजन, शिक्षा और व्यावसायिक प्रशिक्षण के विषयों में बराबरी के अवसर और सुविधाओं के लिए राज्यपाल को विशेष अधिकार दिए गए हैं। ये अलग अलग राज्यों से संबंधित विशेष उपबंध थे। ये विशेष उपबंध क्यों किए गए हैं? तो इसके कारण क्या है? विशेष व्यवस्था के कारण ये कि संविधान के अनुच्छेद क्षमा करें, संविधान के भाग 21 के अध्ययन के आधार पर हम कह सकते हैं कि संविधान के अंतर्गत जो विशेष व्यवस्थाएँ भारतीय संघ के 11 राज्यों या 12-13 राज्यों के लिए की गई है, सही अर्थों में जिसे विशेष स्थिति कहा जा सकता है, यह विशेष स्थिति भारतीय संघ में जिन जिन राज्यों को प्राप्त है तो उसके निम्न कारण हैं। पहला है भारतीय संघ में विलय की विशेष परिस्थितियाँ। कुछ राज्यों का जो विलय हुआ विशेष परिस्थितियों में, उस कारण से उनके लिए विशेष व्यवस्थाएँ की गई है, जैसे कि जम्मू कश्मीर और सिक्किम राज्य के संबंध में। दूसरा कारण है राज्य विशेष के विभिन्न भागों में आर्थिक असंतुलन की स्थिति। महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश के संबंध में इस कारण से विशेष उपबंधों की व्यवस्था की गई है। इन राज्यों के कुछ भागों में आर्थिक विकास की स्थिति बहुत अच्छी है और कुछ भागों में आर्थिक विकास की स्थिति बहुत ही खराब है, संतोषजनक भी नहीं है। तो ऐसे में विशेष उपबंध किए गए हैं। किसी राज्य में उसकी विशेष सांस्कृतिक स्थिति के कारण भी विशेष उपबंध किए गए हैं, जैसे कि नागालैंड और मिजोरम जो है उनको सांस्कृतिक, विशेष सांस्कृतिक स्थिति के कारण विशेष उपबंध दिए गए हैं। कुछ कानून और व्यवस्था के लिए चुनौतीपूर्ण स्थिति है। कुछ राज्यों में नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश का नाम आता है कि नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में कानून और व्यवस्था के लिए चुनौतीपूर्ण स्थिति के कारण उनके लिए विशेष उपबंध बनाए गए हैं। और राज्य के किन्हीं क्षेत्रों के प्रशासन के प्रसंग में भी विशेष स्थिति है, जैसे कि मणिपुर में पहाड़ी क्षेत्रों के प्रशासन पर विशेष ध्यान दिए जाने की आवश्यकता है। असम में जनजातीय क्षेत्रों और मणिपुर में पहाड़ी क्षेत्रों के संबंध में विशेष उपबंध इसीलिए किए गए हैं। तो संविधान के इन विशेष उपबंधों के प्रसंग में अंतिम प्रश्न यही हो सकता है कि ये व्यवस्थाएँ कब तक जारी रहेंगी। इन उपबंधों को संविधान में अस्थायी संक्रमणकालीन विशेष उपबंधों का नाम दिया गया है, इसलिए ये तो नहीं सोचा जाना चाहिए कि ये उपबंध सदैव बने रहेंगे, लेकिन साथ ही साथ अति निकट भविष्य में इन उपबंधों के समाप्त होने की संभावना भी नहीं है। भारत विविधताओं से भरा हुआ हमारा एक महान देश है और भारतीय संघ के अतिरिक्त कुछ राज्य भी ऐसे हैं जिनके एक क्षेत्र और दूसरे क्षेत्र में बहुत अधिक अंतर है। तो इस संदर्भ में ये विशेष उपबंध एक स्वाभाविक स्थिति बन जाते हैं और समस्त भारत राज्य राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक दृष्टि से संतुलित विकास की दिशा में आगे बढ़े, तब इन विशेष उपबंधों की समाप्ति की संभावना बन सकती है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।